वीडियो देखने वालों को नमस्ते। आज बात करेंगे हम tablighi jamaat के बारे में, जो कि काफ़ी न्यूज़ में जो है अभी कुछ दिनों से चल रही है। तो इसको जो है कोरोना के साथ जोड़ा जाता है, काफ़ी ज़्यादा कोरोना फैलाने में इनका हाथ है ऐसा बोला जाता है, उस सब पर बात करते हैं। तो पहले ज़रा जान लें कि ये कौन है। तो तबलीग एक अरबी शब्द है जिसका मतलब है टू रीच आउट, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जो है जुड़ना। और जमात का मतलब हो जाता है कि कोई संगठन, कोई ऑर्गेनाइजेशन। तो ये Tablighi Jamaat क्या हो जाती है, ये एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है जो लोगों से जुड़ने का काम करती है और जुड़ के जो है क्या करती है, वो इस्लाम का प्रचार करती है और ये लोगों को, अपने फॉलो करने वालों को ये कहती है कि वो ओरिजिनल फॉर्म वाला इस्लाम फॉलो करें जो कि प्रॉफेट मोहम्मद फॉलो करते थे। तो ये जो है, ये काम जो है जमात करती है। अब इस जमात को जो है ओरिजिनली सुन्नी लोगों ने बनाया है और उसके जो भी मेंबर हैं वो सब सुन्नी हैं। तो 10 करोड़ के करीब जो है इसके सदस्य हैं और सब के सब जो है सुन्नी हैं। तो शिया हो, अहमदिया हो, बोहरा हो, सूफ़ी हो, इस तरह के जो हैं मुस्लिम वर्ग वो इससे जुड़े हुए नहीं हैं, सिर्फ सुन्नी जुड़े हुए हैं। ये जो है Bharat, Indonesia, Malaysia, Singapore, Bangladesh, Pakistan जैसे देशों में काफ़ी एक्टिव है। अब यहाँ कुछ इंटरेस्टिंग से फैक्ट ये हैं कि सऊदी अरब, जहाँ पे खुद मोहम्मद साहब का जन्म हुआ था, उस देश ने जो है इस Tablighi Jamaat को बैन कर रखा है। इसको ना सिर्फ बैन कर रखा है बल्कि इसका कोई भी लिटरेचर जो है उनके देश में ना आए, इस पर भी उन्होंने प्रतिबंध लगा रखा है। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात हो जाती है। साथ में ईरान में भी जो है इस पर प्रतिबंध लगा हुआ है और इसके कई लोग जो है आतंकवादी गतिविधियों में लिप्त पाए गए हैं। ये भी कहा जाता है कि ओसामा बिन लादेन भी इस इसी Tablighi Jamaat का जो है सदस्य था। अब जरा कोरोना के साथ इसके कनेक्शन को हम देखें तो 30 जनवरी को डब्ल्यू एच ओ ये डिक्लेयर करता है कि corona virus जो है एक ग्लोबल इमरजेंसी है। अब जब कोई ग्लोबल इमरजेंसी डिक्लेयर हो जाती है, ग्लोबल पेंडेमिक डिक्लेयर हो जाता है, तो फिर आपको अपनी इस प्रकार की एक्टिविटीज़ स्वतः ही बंद कर देनी चाहिए। लेकिन ये जमात वाले नहीं कर मानते। 27 फरवरी को ये 16,000 लोग जो है कुआलालंपुर मलेशिया में जो है एक अपना इज्तिमा का जो है एक मेला टाइप का होता है, उसका आयोजन करते हैं। और इसके बाद जो है मलेशिया में बहुत सारे कोरोना केसेस जो है सामने आ जाते हैं। अब हम अपने यहाँ की बात करें तो 13 मार्च को जो है दिल्ली की सरकार ने जो है ये अनाउंस कर दिया था, भारत की सरकार ने, कि 200 से ज़्यादा लोग कहीं पे भी इकट्ठे ना हो। लेकिन 15 मार्च को जो है ये 3400 लोग जो है वो इकट्ठे हो जाते हैं दिल्ली के निज़ामुद्दीन कॉलोनी में। तो यहाँ पे वॉयलेशन जो है क्लियर आपको देखने में आ रहा है। फिर 15 मार्च को जो है इन्होंने पाकिस्तान में एक बड़ी सी जो है इज्तिमा की, जिसमें ढाई लाख से ज़्यादा लोगों ने पार्टिसिपेट किया और यहीं से पाकिस्तान में भी जो है बहुत ज़्यादा कोरोना केसेस जो है सामने आ जाते हैं। 16 मार्च को भारत सरकार ने पाँच से ज़्यादा लोगों के एक जगह इकट्ठे होने पर बैन लगाया और 14 मार्च को तो ऑफिशियली लॉकडाउन जो है घोषित हो गया था। तो यहाँ अगर हम देखें तो इन जमात वालों ने जो है क्लियरली जो भी इनको आदेश दिए गए थे, जो भी नियम कायदे थे, उन सब का इन्होंने उल्लंघन किया है। तो डब्ल्यू एच ओ द्वारा पेंडेमिक डिक्लेयर होने के बाद भी आप इतने सारे देशों में ये सब क्यों कर रहे हो? तो यही एक पहली गलत बात हो जाती है। फिर जब ऑर्डर दिया गया है कि पाँच से ज़्यादा लोग इकट्ठे ना हो, फिर क्यों झुंड बना के बैठे हो हर जगह? तो ये भी एक गलत बात हो जाती है। फिर एक और बात ये हो जाती है कि अधिकतर लोग जो है वो टूरिस्ट वीज़ा पर देश में आए हुए थे और भारत सरकार के नियम के हिसाब से टूरिस्ट वीज़ा पर आया हुआ व्यक्ति सिर्फ टूरिस्ट जैसा ही होना चाहिए। उसको जो है ये रिलीजियस काम करना, प्रचार प्रसार करना, इसका करना कोई का कोई अधिकार नहीं है और ये कानूनी जुर्म भी है। तो बहुत से अधिकतर जो है हज़ार के ऊपर जो है जमाती जो है वो टूरिस्ट वीज़ा पर ही यहाँ पे आए थे और इसकी जानकारी जो भी इस जमात को ऑर्गेनाइज कर रहे थे वो उन सबको सरकार को देनी चाहिए थी, जो कि नहीं दी गई। तो और एक और बात जो सामने आई आई वो ये कि कई जमाती जो है देश भर के मस्जिदों में छुपे हुए पाए गए हैं। तो चाहे रांची की बात करें, पटना की बात करें, मेरठ की बात करें, तो कई सारे मस्जिदों में जो है विदेशी जमाती जो है वो छुपे हुए पकड़ाए गए हैं। तो ये सब छुपे हुए हैं, जमाती हैं, तो इनकी जानकारी तो जो भी जमात की कमेटी जो ऑर्गेनाइजेशन कर रही है उसको होती है। तो इन्होंने जो है इन सब चीज़ों को क्यों छुपाया, कि क्यों इतने सारे नियमों का जो है वॉयलेशन किया? तो बिना आग के धुआँ नहीं होता है। तो जब ये सारी चीज़ें वॉयलेशन कोई कर रहा है एक के बाद, तो ज़रूर जो है उसकी नीयत में गड़बड़ वाली बात हो जाती है। अब अगर हम केसेस की बात करें तो जितने भी केस मलेशिया में हुए हैं उसमें से आधे जो है इस जमात से लिंक्ड पाए जा रहे हैं। इन जमातियों ने जो है सात देशों में जो है corona virus को फैलाने का काम किया है। भारत के अभी तक के डेटा की बात करें तो 30 प्रतिशत केस जो है सीधे सीधे इन जमातियों से लिंक्ड पाए गए हैं और 50 परसेंट से ज़्यादा कई ऐसे राज्य हैं जहां पे सीधे सीधे केस जो है इन कोरोना वालों के कारण, इन जमातियों के कारण है, जैसे कि तमिलनाडु, दिल्ली, तेलंगाना वगैरह इस प्रकार के राज्य। और पाकिस्तान में भी जो है जो फैला हुआ है वो भी इन्हीं सब के कारण, और पाकिस्तान की सरकार ने भी बीच में कुछ एक्शन लिया था, पर बाद में वो जो है वो कट्टरपंथियों के दबाव में उनको वापस जो है आना पड़ा।
अब ज़रा कुछ मीडिया न्यूज़ पे ध्यान दें तो ये द प्रिंट की रिपोर्ट है जो कह रही है कि साउथ एशिया में सबसे ज़्यादा कोरोना फैला है तो इन्हीं तबलीगी जमातियों के कारण फैला हुआ है। दूसरा जो है, इन जमातियों ने जो है अपनी ट्रैवल हिस्ट्री जो कि जम्मू कश्मीर में रही है उसको भी छिपाया। तो कोई जम्मू कश्मीर जैसे सेंसिटिव राज्य में जा रहा है और उसकी जानकारी को छुपा रहा है तो ज़रूर बहुत गड़बड़ वाली बात हो जाती है। तो ऐसे सैकड़ों जो है जमाती निकले हैं जिन्होंने जम्मू कश्मीर की अपनी ट्रैवल हिस्ट्री को छुपाया। फिर जो है इनकी कुछ उल्टी सीधी हरकतें भी जो है हमने देखी हैं, सुनी है कि डॉक्टरों के ऊपर थूकना, नर्सों के साथ जो है दुर्व्यवहार करना, थूकना, गंदगी करना, ये सारी चीज़ें जो है इन लोगों ने की हैं। तो ये भी जो है अच्छी बात नहीं होती है। साथ में जब बिहार में इनको अरेस्ट सर्च करने के लिए पुलिस आई थी तो कुछ लोगों ने यहाँ पे गोलियाँ भी पुलिस पे चलाई। तो बहुत सी गलत चीज़ें हुई हैं। अब एक और इनका जो भी मौलाना है जो इस जमात का प्रमुख है वो आज भी फरार है, मौलाना साद। अब क्वेश्चन ये खड़ा होता है कि कहीं छुपा हुआ है, ये छुपा हुआ अकेला नहीं होगा, इसको छुपाने वाले भी कई लोग होंगे, तो क्यों छुपाया जा रहा है? जब आप जानते हैं कि ये आदमी गलत कर रहा है, देश का कानून इसको ढूंढ रहा है, तो फिर इसको छुपाया क्यों जा रहा है? क्यों जो है लोग जो है इसको छुपा रहे हैं? तो यही अपने आप में जो है हज़ारों क्वेश्चन मार्क खड़े कर देता है, आपकी देश के प्रति निष्ठा पर भी सवाल खड़े कर देता है, समाज के प्रति आपकी निष्ठा पर भी जो है सवाल खड़े कर देता है। तो इस महामारी से लड़ना हर व्यक्ति का कर्तव्य है, देश को उससे बचाने का हर व्यक्ति का कर्तव्य है। उसमें जो भी वो योगदान दे सकता है उसको देना होता है और वो करने की कोशिश करता है। पर यहाँ जो चीज़ें हो रही हैं वो बिल्कुल भी गलत हो रही हैं। तो अभी भी ये मौलाना फ़रार है जिसने ये सब कराया, लोगों को उकसाया, और अभी भी लोग जो है कुछ लोग इसको छिपाए हुए हैं, उनकी जानकारी पुलिस को नहीं दे रहे हैं। तो ये अपने आप में ही जो है हज़ारों क्वेश्चन मार्क खड़े कर देता है आपकी निष्ठा के ऊपर। तो ये रही आज की बात, इस पर जो है आप अपने कमेंट्स रखिए, फिर मिलेंगे अपन। जय हिंद।